सभी दर्शकों को मेरा स्नेह भरा नमस्कार। क्या आपने कभी सोचा है कि यदि एक लोहे की छड़ को धरती के अंदर गाड़ दिया जाए और उसको कुछ समय के बाद बाहर निकालें तो उसके व्यवहार में क्या अंतर होगा? यह पाया गया कि वह एक चुंबक के जैसे हो जाती है जिसके दो ध्रुव होते हैं। परंतु ऐसा कैसे हुआ? अनुसंधान द्वारा यह पाया गया कि पृथ्वी का अपना एक चुंबकीय क्षेत्र होता है जिसे भूचुंबकत्व कहते हैं, और यही कारण है कि लौह की छड़ चुंबकीय व्यवहार करती है। आज के कार्यक्रम में हम भूचुंबकत्व के विषय में विस्तार से चर्चा करेंगे। आपने अक्सर देखा होगा कि आसमान में बहुत सारी चिड़िया एक साथ उड़ रही होती है, पर आपने कभी सोचा है कि यह सब कहाँ जा रही हैं? हम अक्सर कहीं जाते हैं तो रास्ता भूल जाते हैं, परंतु यह चिड़िया बहुत लंबी दूरी तय कर सकती है। उन्हें ये सब कैसे पता कि कौन सी दिशा उत्तर है और कौन सी दक्षिण? आपने यह भी देखा होगा कि बहुत सारी चिड़िया स्वयं ही सर्बिया से साल के किसी विशेष समय पर विस्थापित होती है और राजस्थान के भरतपुर वन जीव अभ्यारण्य पहुँच जाती है। समुंदर में जाने वाले लोग कैसे एक से दूसरे देश पहुँच जाते हैं और इसके लिए वो एक चुंबकीय प्रकार का इस्तेमाल करते हैं। यह चुंबकीय प्रकार किस तरह दिशा बताता है? तो चलिए आज का प्रोग्राम शुरू करते हैं और इन सब प्रश्नों के उत्तर ढूँढने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले एक महान वैज्ञानिक के विषय में कुछ बातें जानते हैं। हम कार्ल फ्रेडरिक गाउस का चित्र देख रहे हैं। वे एक विलक्षण बाल प्रतिभा थे। गणित, भौतिकी, अभियांत्रिकी, खगोल शास्त्र और यहाँ तक कि भू सर्वेक्षण में भी उनको प्रकृति की अनुपम देन थी। संख्याओं के गुण उनको लुभाते थे और उनके कार्य में उनके बाद आने वाले ज़माने के प्रमुख गणितीय विकास का पूर्वाभास होता है। इनके बारे में इतना जानने के पश्चात अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि गाउस के नियम को चुंबक में भी लागू किया जा सकता है। स्थिर वैद्युत के लिए गाउस के नियम का अध्ययन हम पहले ही कर चुके हैं। चित्र में भी आप यह देख रहे हैं कि एक द्वारा अंकित बंद गाउसीय सतह से क्षेत्र रेखाओं की जितनी संख्या बाहर जा रही है, उतनी ही संख्या इसके अंदर भी प्रवेश कर रही है। इस बात की इस तथ्य से संगति बैठती है कि सतह द्वारा परिवेष्टित कुल आवेश का परिमाण कितना होना चाहिए, यह परिणाम शून्य होना चाहिए। किंतु इस चित्र में बंद सतह दो जो हम यहाँ पर देख रहे हैं वो किसी धनावेश को घेरती है, इसके लिए परिणामी निर्गत फ्लक्स होता है।
परंतु यह स्थिति उस चुंबकीय क्षेत्र के लिए पूर्णतः भिन्न है जो संतत है और बंद लूप बनाते हैं। इन दोनों चित्रों को ध्यान से देखने पर हम यह पाएंगे कि सतह में बाहर आने वाली बल रेखाओं की संख्या इसके अंदर प्रवेश करने वाली संख्या के ही बराबर है। दोनों ही सतहों के लिए कुल चुंबकीय फ्लक्स शून्य है और यह बात किसी भी बंद सतह के लिए भी सत्य है। आइए अब हम इसमें कुल फ्लक्स का मान ज्ञात करते हैं। किसी बंद सतह S का एक छोटा सदिश क्षेत्रफल अवयव डेल्टा एस लेते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। डेल्टा एस से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स, हम सिर्फ इस डेल्टा एस की बात कर रहे हैं, तो चुंबकीय फ्लक्स डेल्टा फाई बी होगा और इसका मान किसके बराबर होगा? बी डॉट डेल्टा एस। यहाँ बी डेल्टा एस पर चुंबकीय क्षेत्र है। हम एस को कई छोटे-छोटे अवयवों में बांट लेंगे और उनमें से प्रत्येक से गुजरने वाले फ्लक्सों का मान अलग-अलग निकालेंगे, तो तब कुल फ्लक्स का मान कितना होगा? तो कुल फ्लक्स का मान होगा सभी का योग डेल्टा फाई बराबर सभी का योग डेल्टा फाई के स्थान पर हम लिखेंगे अदिश गुणनफल बी और डेल्टा एस का, और यह किसके बराबर है? शून्य के बराबर है। क्या हमारे दर्शक ये सोच सकते हैं कि यहाँ सभी या ऑल शब्द से क्या अभिप्राय है? सभी का अर्थ है सभी क्षेत्रफल अवयव डेल्टा एस। इसकी तुलना वैद्युत स्थितिकी के गाउस के नियम से कर सकते हैं। यहाँ एक बंद सतह से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स का मान कितना होता था? यहाँ ई और डेल्टा एस का अदिश गुणनफल बराबर क्यू एनक्लोज बटा एप्सिलॉन not. यहाँ क्यू बंद सतह द्वारा परिबद्ध आवेश है। तो इस प्रकार हम गाउस के नियम को चुंबकत्व में इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं। तो हम इसको परिभाषित करते हैं अब। इसकी परिभाषा इस प्रकार है, किसी भी बंद सतह से गुजरने वाला कुल चुंबकीय फ्लक्स हमेशा शून्य होता है। कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और अब हम भूचुंबकत्व के विषय में विस्तार से चर्चा करेंगे। हमने पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का जिक्र पहले भी किया है। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इसकी सतह पर भिन्न-भिन्न स्थानों पर भिन्न होती है और इसका लगभग मान 10 की घात ऋण पाँच टेस्ला की कोटि का होता है। परंतु पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का कारण क्या है?
प्रारंभ में ये सोचा गया था कि पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र इसके अंदर बहुत गहराई में रखे एक विशाल चुंबक के कारण है, जो लगभग पृथ्वी के घूर्णन अक्ष के अनुदिश रखा है। परंतु क्या यह सरलीकृत चित्र निश्चित रूप से सही है? नहीं, यह सही नहीं है। यह धारणा अब बदल गई है और अब यह माना जाता है कि पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र इसके बाह्य क्रोड़ के धात्विक तरल, जो कि अधिकांश क्या है, पिघला हुआ लोहा एवं निकल, इसकी संवाहक गति के कारण उत्पन्न विद्युत धाराओं के परिणाम स्वरूप अस्तित्व में आता है और इस प्रक्रिया का एक विशेष नाम भी है। इसका विशेष नाम क्या है? इसको कहते हैं डायनेमो प्रभाव। पृथ्वी की चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ पृथ्वी के काल्पनिक केंद्र पर रखे चुंबकीय द्विध्रुव के जैसी ही होती हैं। इस द्विध्रुव की अक्ष पृथ्वी के घूर्णन अक्ष के संपाती नहीं होती है, बल्कि वर्तमान में यह झुकी हुई है। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि लगभग कितना कोण झुकाव का है? जी हाँ, यह देख सकते हैं कि यह कोण लगभग 11.3 डिग्री का है। इस दृष्टि से देखें तो चुंबकीय ध्रुव वहां अवस्थित है जहां चुंबकीय बल रेखाएं पृथ्वी में प्रवेश करती हैं अथवा इसके बाहर निकलती हैं। वह ध्रुव जो पृथ्वी के भौगोलिक उत्तरी ध्रुव के निकट है, यहाँ पर उत्तरी चुंबकीय ध्रुव कहलाता है। और इसी प्रकार पृथ्वी के भौगोलिक दक्षिण ध्रुव के निकट स्थित ध्रुव दक्षिणी चुंबकीय ध्रुव कहलाता है। क्या आपको लगता है कि ध्रुवों के नामकरण के संबंध में कुछ संभ्रम है? यदि आप पृथ्वी की चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं को देखें तो छड़ चुंबक के विपरीत क्षेत्र रेखाएं उत्तरी ध्रुव एनएम से पृथ्वी के अंदर प्रवेश करती है और दक्षिणी चुंबकीय ध्रुव एसएम से बाहर निकलती है। यह परिपाटी इसलिए शुरू हुई क्योंकि चुंबकीय उत्तर वह दिशा थी जिसमें चुंबकीय सुई का उत्तरी सिरा संकेत करता था। चुंबक के ध्रुव को उत्तरी ध्रुव इसलिए कहा गया क्योंकि यह उत्तर दिशा का ज्ञान कराने में सहायक था। तो इस प्रकार वास्तव में उत्तरी चुंबकीय ध्रुव पृथ्वी के अंदर के छड़ चुंबक के दक्षिणी ध्रुव की तरह व्यवहार करता है एवं दक्षिणी चुंबकीय ध्रुव इस छड़ चुंबक के उत्तरी ध्रुव की तरह। तो इस प्रकार हमारा यह भ्रम भी दूर हो गया जो हमने यहाँ पे ये एन एम और एस एम की बात की थी।
आइए पहले अब एक प्रश्न का अभ्यास करते हैं। प्रश्न है कि विषुवत रेखा पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण लगभग 0.4 गॉस है। पृथ्वी के चुंबक के द्विध्रुव आघूर्ण की गणना कीजिए। आइए इसको साथ मिलकर हल करते हैं। समीकरण के अनुसार विषुवतीय चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण कितना होगा? यह परिमाण है BE बराबर म्यू नॉट एम बटा फोर पाई आर की घात तीन। हमें m का मान ज्ञात करना है तो m का मान बराबर होगा BE गुणा आर की घात तीन बटा म्यू नॉट बटा फोर पाई। इन सभी का मान रखने के पश्चात हमें मिलेगा चार गुणा दस की घात ऋण पाँच टेस्ला। ये त्रिज्या है पृथ्वी की छः दशमलव चार गुणा दस की घात छः और इस पूरे की घात तीन बटा म्यू नॉट बटा फोर पाई का मान दस की घात ऋण सात है। इन सबको हल करने के पश्चात हमें m का मान मिलेगा एक दशमलव शून्य पाँच गुणा दस की घात तेईस एम्पेयर मीटर की घात दो। और यह मान भूचुंबकत्व संबंधी पुस्तकों में दिए गए मान आठ गुणा दस की घात बाईस एम्पेयर मीटर की घात दो के बहुत निकट है। यदि हम समुंदर में जाते हैं तो दिशा निर्धारित करने के लिए हमारे पास एक चुंबकीय प्रकार होता है, पर क्या यह चुंबकीय प्रकार यथार्थ उत्तर दिशा दर्शाता है? यदि नहीं तो कितना कोण होता है और क्या यह कोण स्थान के साथ-साथ परिवर्तित होता है? चलिए इन प्रश्नों के उत्तर जानने का भी प्रयास करते हैं। एक चुंबकीय सुई जो क्षैतिज तल में घूमने के लिए स्वतंत्र है, तब चुंबकीय याम्योत्तर में रहेगी और इसका उत्तरी ध्रुव पृथ्वी के चुंबकीय उत्तरी ध्रुव की ओर संकेत करेगा। चूंकि चुंबकीय ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा पृथ्वी के भौगोलिक अक्ष की तुलना में किसी कोण पर झुकी रहती है, तो किसी स्थान पर चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर से एक कोण बनाती है। यही वह कोण है जो यथार्थ भौगोलिक उत्तर एवं चुंबकीय सुई द्वारा इंगित उत्तर के बीच बनता है। इस कोण को क्या कहेंगे? इस कोण को कहेंगे चुंबकीय दिक्पात अथवा केवल दिक्पात भी कह सकते हैं। दर्शकों के लिए भी मेरे पास एक अभ्यास है। वो अभ्यास यह है कि वे अलग-अलग शहरों का दिक्पात ढूंढे और ये कल्पना करने की कोशिश करें कि चुंबकीय सुई किस दिशा में ठहरेगी। जैसे उदाहरण के तौर पर भारत में दिक्पात का मान काफ़ी कम है, जैसे यह दिल्ली में 0 डिग्री 41 मिनट्स ईस्ट एवं मुंबई में 0 डिग्री 58 मिनट्स वेस्ट है। अतः दोनों ही स्थानों पर चुंबकीय सुई काफ़ी हद तक सही उत्तर दिशा ही दर्शाती है।
एक अन्य महत्वपूर्ण राशि भी है जिसमें आपको और रुचि हो सकती है। तो कार्यक्रम में आगे बढ़ते हैं और अब इस महत्वपूर्ण राशि के विषय में विस्तार से पढ़ते हैं। यदि कोई चुंबकीय सुई एक क्षैतिज अक्ष पर इस प्रकार पूर्ण संतुलन में हो कि चुंबकीय याम्योत्तर के तल में घूम सके, तो यह सुई क्षैतिज से एक कोण बनाएगी और यह कोण, ये वाला कोण है जिसको हम कहते हैं नमन कोण। अतः नमन कोण वह कोण है जो पृथ्वी का कुल चुंबकीय क्षेत्र बीई पृथ्वी की सतह से बनाता है। तो ये कोण आई को हम कहते हैं नमन कोण। इस चित्र में पृथ्वी की सतह के किसी बिंदु P पर चुंबकीय याम्योत्तर तल दर्शाता है। यह तल पृथ्वी से गुजरने वाला एक खंड है। बिंदु P पर कुल चुंबकीय क्षेत्र को हम एक क्षैतिज अवयव एच ई एवं एक ऊर्ध्वाधर अवयव ZE में वियोजित कर सकते हैं। BE और HE जो कोण बनाते हैं, वह कोण कौन सा कोण है? वह कोण नमन कोण है। इसको हमने आई से दर्शाया है। अधिकतर उत्तरी गोलार्ध में नमन वृत्त की सुई का उत्तरी ध्रुव नीचे की ओर झुकता है। इसी प्रकार अधिकांश दक्षिणी गोलार्ध में नमन सुई का दक्षिणी ध्रुव भी नीचे झुकता है। पृथ्वी की सतह पर स्थित किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र को पूरी तरह निर्दिष्ट करने के लिए हमारे पास कुल कितनी राशियां? हमें तीन राशियों का विवरण देना होगा। और ये तीनों राशियां क्या-क्या हैं? ये तीनों राशियां हैं दिक्पात कोण डी, नमन कोण आई और पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज अवयव एच ई। और इन्हें हम क्या कहेंगे तीनों को? इन्हें हम कह सकते हैं पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के घटक। यहाँ ऊर्ध्वाधर घटक कितना होगा? यह बराबर होगा बी ई साइन आई के बराबर। इसी प्रकार क्षैतिज घटक कितना है? एच ई, और यह किसके बराबर है? बी ई कॉस नमन कोण आई। अब हम इन ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज घटक का यदि अनुपात लें तो यह अनुपात होगा tan आई बराबर जेड ई बटा एच ई, ऊर्ध्वाधर घटक और क्षैतिज घटक।
दर्शकों के लिए अब एक और अभ्यास है। वे पृथ्वी पर किसी भी स्थान पर कुल चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण ज्ञात करें ऊर्ध्वाधर घटक और क्षैतिज घटक के रूप में। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, पहले एक और प्रश्न का अभ्यास करते हैं। तो प्रश्न है, किसी स्थान के चुंबकीय याम्योत्तर में पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज अवयव शून्य दशमलव दो छह गाउस है एवं नमन कोण 60 डिग्री है। इस स्थान पर पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा? तो आइए इसे साथ मिलकर हल करते हैं। जैसा कि प्रश्न में दिया गया है, क्षैतिज अवयव का मान एच ई बराबर शून्य दशमलव दो छह गाउस है। हम ये जानते हैं कि एच ई बराबर बी ई कॉस आई और आई यहाँ नमन कोण है, तो इस प्रकार यहाँ से कॉस आई बराबर एच ई बटा बी ई होगा। हमें ज्ञात करना है बी ई का मान, तो बी ई बराबर एच ई बटा कॉस और नमन कोण 60 डिग्री है। कॉस 60 डिग्री का मान रखने पर, जो कि एक बटा दो है, बी ई का मान होगा शून्य दशमलव पाँच दो गाउस। तो इस प्रकार बी ई का कुल मान है जीरो दशमलव पाँच दो गाउस। आइए अब आगे हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि ध्रुवों पर हमारी चुंबकीय सुई को क्या हो जाता है। तो चुंबकीय दिक्सूचक में एक चुंबकीय सुई एक दूरी पर स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है। जब दिक्सूचक को समतल में रखा जाता है तो इसकी चुंबकीय सुई उस स्थान पर पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज अवयव की दिशा में ठहरती है। पृथ्वी पर कुछ स्थानों पर चुंबकीय खनिजों के भंडार पाए जाते हैं, जिनके कारण दिक्सूचक सुई चुंबकीय याम्योत्तर से हट जाती है। किसी स्थान पर दिक्पात का ज्ञान हमें उस स्थान पर दिक्सूचक सुई के मान में संशोधन का यथार्थ उत्तर दिशा जानने में सहायता करता है। अतः चुंबकीय सुई को ध्रुव पर ले जाने का परिणाम क्या होगा? ध्रुव पर या तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं ऊर्ध्वाधर अभिसरित होंगी या अपसरित होंगी। इससे क्षैतिज घटक का मान उपेक्षणीय होगा। यदि सुई केवल क्षैतिज तल में ही घूमने के लिए स्वतंत्र होगी तो यह किसी भी दिशा में संकेत कर सकती है और इस कारण दिक्सूचक के रूप में इसका कोई उपयोगिता नहीं रह जाएगी।
इस स्थिति में जिस वस्तु की हमें आवश्यकता है वह नमनदर्शी सुई, जो एक दिक सूचक सुई है, जिसको पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र से युक्त ऊर्ध्वाधर तल में घूमने के लिए धुरी पर रखा गया है, तब इस दिक सूचक की सुई एक कोण दर्शाएगी जो चुंबकीय क्षेत्र ऊर्ध्वाधर से बनाता है। चुंबकीय ध्रुवों पर यह सुई सीधा नीचे की ओर इंगित करती है। पृथ्वी तत्वों एवं यौगिकों की विस्मयकारी विभिन्नताओं से भरपूर है। इसके अतिरिक्त हम नए-नए मिश्र धातु, यौगिक, यहाँ तक कि तत्व भी संश्लेषित करते जा रहे हैं। अब आप इन सब पदार्थों का चुंबकीय गुणों के आधार पर वर्गीकरण कर सकते हैं। हम ऐसे कुछ पदों की परिभाषा देंगे और उनके बारे में समझेंगे जो इस वर्गीकरण में हमारी सहायता करेंगे। हम दिए गए नमूने का चुंबकन एम इस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं। यह किस प्रकार होगा? यह होगा उत्पन्न हुई इकाई आयतन परिणामी चुंबकीय आघूर्ण के रूप में, और यह बराबर होगा m बराबर m net बटा v। क्या दर्शक इस समीकरण का मात्रक सोच सकते हैं? या m किस प्रकार की राशि है? क्या यह सदिश है या फिर अनुदिश? जी, यह m एक सदिश राशि है जिसका विमीय सूत्र L की घात ऋण एक गुणा एम्पियर ए एवं मात्रक क्या होगा? एम्पियर मीटर की घात ऋण एक। अब एक लंबी प्रणालिका लेते हैं जिसकी प्रति इकाई लंबाई में स्मॉल एन फेरे हो और जिसमें आई धारा प्रवाहित हो रही हो। इस परिनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण क्या होगा? यह परिमाण होगा बी नॉट बराबर म्यू नॉट फेरे एन गुणा धारा आई। यदि परिनालिका के अंदर शून्येतर चुंबकन का कोई पदार्थ भरा हो तो यहाँ क्षेत्र बी नॉट से अधिक होगा। परिनालिका के अंदर परिणामी क्षेत्र बी को हम किस प्रकार लिख सकते हैं? यह लिखा जाएगा बी बराबर बी नॉट जमा बी एम। यहाँ बी एम क्रोड के पदार्थ द्वारा प्रदत्त क्षेत्र है और यह पाया गया है कि यह अतिरिक्त क्षेत्र बी एम पदार्थ के चुंबकन एम के अनुक्रमानुपाती होता है और इसको हम इस प्रकार भी व्यक्त कर सकते हैं, बी एम बराबर म्यू नॉट गुणा चुंबकन एम।
यहाँ म्यू नॉट वही नियतांक है जो बायट सेवर्ट लॉ के नियम में भी हम उपयोग कर चुके हैं। अब सुविधा के लिए हम एक अन्य सदिश क्षेत्र H की बात करेंगे, जिसे चुंबकीय तीव्रता कहा जाता है, और इसको हम इस समीकरण द्वारा भी परिभाषित कर सकते हैं, H बराबर B बटा म्यू नॉट घटा चुंबकन M। यहाँ H की विमाएं वही है जो M की है और इसका मात्रक भी एम्पेयर मीटर की घात ऋण एक है। इस प्रकार कुल चुंबकीय क्षेत्र B को अब हम लिख सकते हैं B बराबर म्यू नॉट H जमा M। परिनालिका के अंदर के कुल चुंबकीय क्षेत्र को हमने दो अलग-अलग योगदानों के रूप में प्रस्तुत किया। पहला बाह्य कारक, जैसे कि परिनालिका में प्रवाहित होने वाली धारा का योगदान, यहाँ H द्वारा व्यक्त किया गया, और दूसरा चुंबकीय पदार्थ की विशेष प्रकृति के कारण, अर्थात M। बाद वाली राशि M बाह्य कारकों द्वारा प्रभावित की जा सकती है और यह प्रभाव गणितीय रूप में हम इस प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, M बराबर काय गुणा H। यहाँ काय एक विमा विहीन राशि है और इसे चुंबकीय प्रवृत्ति कहते हैं। यह किसी चुंबकीय पदार्थ पर बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव का माप है। काय बहुत छोटे परिमाण वाली राशि है। कुछ पदार्थों के लिए इसका मान छोटा और धनात्मक है, जिन्हें अनुचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। कुछ पदार्थों के लिए इसका मान छोटा एवं ऋणात्मक है और इस पदार्थ को क्या कहेंगे? इसे कहेंगे प्रतिचुंबकीय पदार्थ। प्रतिचुंबकीय पदार्थों में M एवं H विपरीत दिशाओं में होते हैं। तो हमें अब क्या समीकरण प्राप्त होता है? यह समीकरण है B बराबर म्यू नॉट एक जमा काय और सबका गुणा H के साथ। अब हम देखते हैं कुल चुंबकीय क्षेत्र B का क्या मान होगा। यह बराबर होगा B बराबर म्यू नॉट गुणा म्यू आर गुणा H। म्यू नॉट गुणा म्यू आर को हम दर्शाएंगे म्यू से। यहाँ म्यू आर यानी कि ये राशि बराबर है एक जमा काय के, और ये एक विमा विहीन राशि है जिसे हम पदार्थ की आपेक्षिक चुंबकशीलता या आपेक्ष चुंबकीय पारगम्यता कहते हैं। यह स्थिर वैद्युतिकी के परावैद्युतांक के समतुल्य राशि है।
पदार्थ की चुंबकशीलता म्यू है और इसकी विमाएँ तथा मात्रक वही है जो म्यू नॉट के हैं। अब हम पदार्थ की चुंबकशीलता म्यू बराबर लिखेंगे गुणनफल म्यू नॉट और म्यू आर का, यह बराबर है म्यू नॉट एक जमा काय के। काय, म्यू आर एवं म्यू में तीन राशियां परस्पर संबंधित हैं। यदि इनमें से किसी एक का मान ज्ञात हो तो बाकी दोनों का मान ज्ञात किया जा सकता है। तो जो भौतिक राशियां हमने यहाँ सीखी उनका उपयोग हम किसी भी पदार्थ को वर्गीकरण करने में कर सकते हैं। वर्गीकरण की श्रेणियां क्या-क्या होंगी? ये तीन श्रेणियां हैं, प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय एवं लौह चुंबकीय श्रेणियां। चुंबकीय प्रवृत्ति काय की दृष्टि से देखें तो कोई पदार्थ प्रतिचुंबकीय कब है? यह तब होगा यदि इसके लिए काय कैसा है, ऋणात्मक। और यदि काय धनात्मक है तो क्या होगा, और इसका मान भी अल्पमान है, तो यह श्रेणी होगी अनुचुंबकीय। और अंत में लौह चुंबकीय कब होगा? यदि काय धनात्मक एवं इसका मान अधिक है। तो इस प्रकार हम श्रेणी में रख सकते हैं। इस वर्गीकरण के विषय में हम अगले कार्यक्रम में विस्तार से चर्चा करेंगे। इस प्रकार हम अब कार्यक्रम के अंत में आ पहुंचे हैं। आज हमने क्या-क्या सीखा? आज हमने सीखा कि हम किस प्रकार गाउस के नियम को चुंबकत्व में भी लगा सकते हैं। इससे यह परिणाम निकला कि चुंबक के एकल ध्रुव नहीं हो सकते। फिर हमने भूचुंबकत्व के विषय में काफी विस्तार से जाना और अंत में हमने चुंबकीकरण एवं चुंबकीय तीव्रता को भी समझा। अब दर्शकों के मस्तिष्क में जरूर कुछ सवाल आ रहे होंगे, जैसे कि एक जगह से दूसरी जगह जाने पर पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र बदलता तो है, परंतु क्या यह समय के साथ भी बदलता है? यदि हाँ, तो कितने समय अंतराल पर इसमें पर्याप्त परिवर्तन होते हैं? क्या पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र अपनी ध्रुवता को उलट सकता है? पृथ्वी के क्रोड़ में लोहा है, यह सबको ज्ञात है। फिर भी भूगर्भ शास्त्री इसको पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का स्रोत नहीं मानते, ऐसा क्यों? इन सभी और इसके अलावा जो भी आपके मन में सवाल हैं उनका उत्तर जानने का जरूर प्रयास करें। तो मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। धन्यवाद।